तो बैकसाइड पर राइस बन रहे है और मेन्वेल मैंने सोचा कि एक वीजे इंटर्वी प्रेप के ओपर जो है एक वीडियो बनाया दिया जाया मैंने खुद में भी अपीर किया हुआ है इंटर्वी के लिए पहले और इस बार थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो गया तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपको एंड तक देखना जरूरी है हलंकि मैं 30 questions के बारे में discuss करूँगा बट वो 30 questions पूरे में discuss करेंगे उसमें से major 5 questions जो बहुत जाता frequently ask किये जाते उन पर आज discuss करने वाले कि वो questions क्या है और उनको answer कैसे करना है आपको जो interview होने वाला है इतली student visa का वो approximately 5 minutes to 30 minutes कहीं भी रेंज कर सकता है और हर एक candidate के लिए questions अलग हो सकते हैं और कई candidates का interview within 5 minutes भी हो जाता है तो ऐसा मैं सुचिए कि उसका पांच वीडिम हो कि आपका 25 minutes तक क्यों हुआ कई cases में वो visa officer different होते तो फिर changes देखने को मिली जात है तो पहला question जो आपको आ सकता है वो आ सकता है कि why this university और इस university के बारे में आपको कैसे पता चला so कैसे पता चला तो वह friends, relatives या जनरली online websites का बता सकते हो या directly university website के नाम भी ले सकते हो but क्यों ये university एक बहुत बड़ा you know unique question अपने आप में ही क्योंकि और भी universities है उनको क्यों न जिए प्रिपेर करके जा तो इसमें आतो आप बोल सकते हो कि ranking इसकी काफी अच्छी थी तो अपनी university ranking पता कर लो establishment year पता कर लो कि आप हजार साल पुरानी university 200 साल पुरानी university क्योंकि ऐसी university है जो thousand years back established हुई थी तो या फिर ये बता सकते हो कि इसके placements काफी अच्छे professors काफी highly qualified practical education है, theory पे जादा focus ना करते हुए, practical subject पे जादा focus किया जाता है तो ये so and so बहुत सारे reasons होते हैं जिनके तुरू आप बता सकते हो और अगर finally कोई option ही तो आप ये भी बोल सकते हो कि यार मेरा एक ही university से admission है और ये ही university, that's the reason I am selecting this one. So इस तरीके से इसको mold करके आपको justify करना त प्रिपेर कर लेना अच्छे से. Next question जो आ सकता है कि why this particular course? तो course के लिए आप क्या करना है या तो पहले अपना syllabus या curriculum को अच्छे से देख लेना, ये बता सकते हो कि इसका curriculum और syllabus जो है वो मेरे interest अलाइन कर रहा है तो वो बता सकते हो, या फिर second reason दे सकते हो कि आपका course जो है, तो desired course है, और जो आपने previous education के अवा है, वो correlate कर पा रहा है, current course जो है वो align कर रहा है, आपके previous education से वो reason बता सकते हो, और उस course के job prospects बता सकते हो, कि या उस course को करने के बाद job prospects जो होने वाले है, वो काफी अच्छे होने वाले है, तो इन तीजार बिजन से आप इस course को justify कर सकते ह हलनकि यह जनरलाइज वीडियो होने वाला है, तो काफी students इसको देखेंगा उस हिसाब से प्रिपर करेंगे, तो थोड़ा सा unique touch आपको देना रहेगा इन दो questions, यह दोनों questions बहुत important है, why this university and why this course, इन दोनों को crack कर गयाना, तो आपका 50% of the come हो जाएगा, now third question would be, कि why Italy and why not in India, जैसे engineering वाली students को पूछा था, कि आप Italy को प्रेफर करेंगे इंजिनरिंग के लिए, तो ऐसे इसको justification देना पड़ता है, why Italy में तो बहुत सारे multiple reasons हो सकते, सबसे पहला affordability, क्योंकि यह काफी affordable, यहाँ पर आपका education है, बहुत कम cost में हो सकता है, वो आप बता सकता हो, public universities में, औ आपको public university में admission आया, जो कि इंडिया में भी compare करेंगे, तो कहीं न कहीं थोड़ा से expensive हो सकता है, Indian universities में, second दोस्तों, यहाँ पर काफी सारे scholarship opportunities मलती है, तो आप scholarship के बारे में भी make sure learn करके जाए, जिस scholarship के लिए आप apply करके जा रहे हो, ताकि आपको explain करने में आसानी हो, quality education की बा तो यहाँ का weather जो है, Indians के लिए काफी suitable होता है, यहाँ का food भी है, जो worldwide famous है, travel opportunities आपको मिलती है, क्योंकि शेंजन visa आपको मिलता है, इसे के साथ सबसे best बात, यहाँपर Erasmus exchange program मिलता है, जिसमें आप एक semester जो है, इटली से पढ़ते हो, दूसरा semester किसी और country से, internship opportunities abroad की, तो यह इसे सारे factors को combine कर गया, आप एक अच्छे से answer prepare करना है, वाई इटली वाला, next question आ सकता है, sponsorship को लेकर, यह सबसे important है, तो make sure अपने financials को बहुत अच्छे से पढ़के जाए, कि पापा का ITR कितने का है, and so on, fathers की working activity बताना होगी, कि किस position पर है, कितने सालों से काम कर रहे है, and so on ठीके, उसके बाद proof of funds बताने वाले कि एकदम से अगर कहीं से funds आया, तो उसका explanation देना बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि अगर आपके पास पहले से maintain है, तो कोई दिक्कत नहीं है, saving से आप बता सकते हो, ठीकिन एकदम से कहीं से लेकर आया, तो उसका justification देना रहेगा आप अगर आप पर dependent है, आपके फादर के उपर, तो इतनी कम income में, आप कैसे manage करोगे यहाँ पर, abroad में, तो एक वो question उट सकता, तो उसको थोड़े सा अच्छे प्रेपर करना, कि आपका sister हो, तो वो working में हो, या अगर आपका brother हो, तो वो working में हो, तो वो manage कर लेंगे घर के expenses, और पहली tuition fees कितनी होने वाली है, तो tuition fees जो आप बता सकते हो, वो बता दो कि approximately average level पर 1000 euros होती है, साथ में, जो living expenses वो 6000 euros per year होता है, ठीक है, 6000 तो 500 euro per month के साब से food और आपका accommodation हो जाएगा, और इसको multiply कर लो 12 से तो 6000, तो 6000 plus 1000, 7000 euro is going to be your per year cost, तो 2 year का costing कहीने की 14,000 euros के आप उनको बता आपको scholarship मिले के, कर आपने scholarship apply कर रिखे तो वो भी बता सकतो कि इससे मेरा scholarship से cover हो जागा, but still my parents has this saving, तो वो saving में यहापर बता दी है, तो इस तरीके से इसको justify कर सकतो, तो यह 5 questions बहुत अच्छे से learn कर लेना, इसके अलावा there are 25 more questions जिसका मैं link description में दे दूँआ, तो इस link पर आप में जो पढ़ा लिखा है ना पहले, उससे related questions हो सकते, वो अब depend करता है, engineering है, तो अलग questions होगे, management होगे, arts होगे, different different backgrounds होगे, different different questions होगे, तो उसका knowledge भी होना आपके लिए जरूरी है, जो rejections अभी common आ रहे है, वो in reasons की वज़े से आ रहे है, तो make sure कि in reasons पर काम कर लो, तो स कोई भी doubt हो, और भी कुछ questions हो तो आप comment section में पुछ सकते, तो मिलते हैं लोग next video में, till then, bye bye, take care and all the very best.